अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। English eng507 इसके जो current papers अभी हो रहे हैं मिड टर्म के, ये जितने मेरे स्टूडेंट्स ने मेरे साथ शेयर किए हैं मैं आपको बता रही हूँ। इनसे ये होगा कि आपको आइडिया हो जाएगा पेपर किस तरह से आ रहा है और हैंड आउट से है या फाइल से। पेपर नंबर वन जो कल साढ़े आठ बजे हुआ, एम सी क्यूज़ मोस्टली उनके हैंड आउट्स में से आए थे और जो शॉर्ट दो क्वेश्चन थे, three examples of long vowels, three examples of short vowels write करनी थी। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन था Urdu phone Urdu phonemic aspiration and write words in Roman Urdu to describe. ये आप अपने हैंड आउट्स में सर्च कर लें। इसी के रिलेटेड आपको वॉवल्स के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ सकता है और ये रोमन उर्दू लॉन्ग क्वेश्चंस थे उनके। लेक्सिकल टाइम स्ट्रेस एक्सप्लेन करना था। सेकंड में ए बी पार्ट्स थे, how many consonants are there and describe the consonants in three points. Vowels, consonants, ये टॉपिक्स मस्ट आएंगे आपको। Twenty seven M C Qs mostly from handouts. Handouts M C Qs के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिपेयर ज़रूर करें। Three forms of vowels, again vowel repeat हुआ है। Phonetics and its forms, long में positive and negative V O T, और अगला लॉन्ग है फोनीमिया विद थ्री एग्जाम्पल्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इंफॉर्मेटिव थी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जो बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियोस अपलोड करूं आपको उनके नोटिफिकेशंस मिल जाएं।